फ्रेंड्स, आज हम शेक्सपियर की फेमस ट्रेजेडी othello की बात करेंगे। इसका कंप्लीट टाइटल है the tragedy of Othello the Moor of Venice. इसकी जो सेटिंग है वो वेनिस और साइप्रस में है और कंपोज जो हुआ था 1604 में और पब्लिश जब हुआ था 1623 में, जो फर्स्ट फोलियो था। इसके बाद इसका परफॉर्मेंस जो था किंग जेम्स फर्स्ट के सामने एट वाइल वाइट हॉल में हुआ था। इसके जो कैरेक्टर हैं, इसके जो कैरेक्टर हैं हम उनकी चर्चा करेंगे। कैरेक्टर की चर्चा हम कर रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, हम सबसे पहले बात करते हैं <coughs> sorry guys, Othello the Moor and general, और ये प्रोटोगनिस्ट भी है, मूर है, जनरल है। इसके बाद ब्राबेंसियो, ये डेस्डेमोना के फादर हैं। यागो ये विलेन है और इन्हें ग्रीन आइड मॉन्स्टर भी कहा गया। इसके बाद माइकल कैसियो othello के लेफ्टिनेंट हैं। एमिलिया यागो की पत्नी है और डेस्डेमोना की मेड सर्वेंट है, यानी नौकरानी है। और रोड्रिगो पहले डेस्डेमोना से प्यार करते थे। बियांका जो है वो वैश्या हैं, प्रोस्टिट्यूट हैं and lover of Cassio, Cassio की प्रेमिका है। और ड्यूक ऑफ बेनर ये अथॉरिटी है, मेन पावर है। मोंटेनो गवर्नर ऑफ साइप्रस है। लोडविको एक किंग्समैन है और डेस्डेमोना के जो चचेरे भाई है। क्लाउन एक फूल है, सर्वेंट ऑफ othello. फ्रेंड्स, आगे हम बात करते हैं। इसकी कहानी की शुरुआत कुछ इस तरह है कि इटली के शहर वेनिस में एक गली है और वहाँ पर दो लोग आपस में तीखी बहस कर रहे हैं। एक का नाम रोड्रिगो है, दूसरे का यागो है। रोड्रिगो यागो के ऊपर इसलिए चिल्ला रहा है क्योंकि यागो ने रोड्रिगो को डेस्डेमोना को पटवाने के लिए कुछ रकम दी थी और डेस्डेमोना ने तो यागो othello से शादी कर ली है, इसलिए रोड्रिगो जो है वो यागो पर नाराज़ हो रहा है और कह रहा है कि आ, ये जो रोड्रिगो है ये यागो पर नाराज़ हो रहा है, तो ये कह रहा है कि तुमने मुझे ठग लिया। othello डेस्डेमोना से चुपचाप शादी कर लेता है और दोनों जो हैं डेस्डेमोना के पिता के पास जाते हैं और कहते हैं कि मैंने आपकी पुत्री से शादी कर ली है। लेकिन ब्राबेंसियो जो हैं उन्हें इस पर यकीन नहीं होता, तो वो कहते हैं कि मेरी बेटी घर रहती है, वो बाहर कैसे जा सकती है, लेकिन उनकी शादी हो चुकी है। इसके बाद कैसियो की एंट्री होती है। कैसियो जो है जिसके एंट्री होती है वो ड्यूक ऑफ वेनिस का जो मैसेज है वो othello के पास लाता है और वो कहता है कि आपको जो तुर्कियों ने हमला कर दिया है वहाँ जाना है। तुर्किश ने हमला उस समय कर दिया था तो वो वहाँ जाने के लिए तैयार होता है। ब्राबेंसियो जो है तब वहाँ आता है और वो ड्यूक के पास othello जो है चला जाता है। ब्राबेंसियो भी निकल जाता है। उसे थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि दरबार में ब्राबेंसियो की सुनवाई हो जाएगी, लेकिन ब्राबेंसियो को ये सोच बहुत जो, जो उसने सोच रखा था वो एकदम से रॉन्ग प्रूफ हुई। ब्राबेंसियो ड्यूक के सामने कहता है कि उसने उसके साथ धोखा किया और काला जादू करके एक काला जादू किया और उसको पुत्री को अपने पक्ष में कर लिया है। और ड्यूक कहता है कि डेस्डेमोना का <coughs> काला जादू नहीं किया, उसने उसके साथ शादी की है। ड्यूक से कहता है <coughs> othello. इसके बाद ब्राबेंसियो जो है वो शादी को एक्सेप्ट कर लेता है। फिर आगे <coughs> डेस्डेमोना जो है अपने पिता और othello से मिलने के लिए आती है और डेस्डेमोना के बारे में उसके पिता जो नहीं जान पाए थे वो कहते हैं कि बचपन से लेकर जवानी तक अब मैंने आपके साथ समय बिताया है और लड़की क्या तुम्हारी हो पाएगी, लेकिन डेस्डेमोना ने तुम्हें धोखा ज़रूर दिया है, लेकिन वो आ, मेरी बात याद रखेगी। इसके बाद एक सेवक आके कहता है कि जो तुर्किश सेना है उसको समुद्र के तूफान ने डुबो दिया है, तो वहाँ उसके जाने की, युद्ध करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसके बाद यागो, रोड्रिगो, डेस्डेमोना और एमिलिया, यागो की जो पत्नी है, कैसियो othello की जो पत्नी का हाथ पकड़ कर उसको चूमता है और डेस्डेमोना का स्वागत करता है। ये देखकर यागो जो है एक सोलिलोक्वी कहता है और जो कैसियो की जो हरकत है उसके बारे में वो एक जाल बुनता है। साइप्रस को अब किसी का खतरा नहीं है, लोग जश्न मना रहे हैं और लड़ाई का माहौल जो है वो समाप्त हो चुका है। रोड्रिगो यागो के यहाँ रुक जाता है और रोड्रिगो यागो से ये शिकायत करता है कि othello की शादी जो है वो डेस्डेमोना की साथ हो गई, उसे तोड़वा दिया जाए। लेकिन यागो कहता है कि आ, हो सकता है टूट जाए, तो वो उससे अपने जाल में फांस लेता है और वो तब संभव है जब othello में जो उसका आस्था है वो समाप्त हो जाए और वो सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन के लिए किसी दूसरे व्यक्ति की खोज कर ले। यागो जो है रोड्रिगो से कहता है कि देखो मैं जै, जैसा मैं कहूँ वैसा तुम करना। आज जो कहता है कि उस शाम को जो पार्टी होगी उसमें कैसियो के साथ लड़ाई करनी है, तो आ, मैं कैसियो को दारू पिला दूंगा और वो पूरी तरह से बेहोशी की हालत में होगा, तो मैं उसके साथ लड़ाई करनी है और उसे मार देना है। फिर कैसियो उसे शराब पिला देता है। फिर रोड्रिगो जो है उसे छेड़ने लगता है और दोनों में लड़ाई हो जाती है। othello अपने कमरे से बाहर आता है और कहता है कि ये सब क्या है, तो यागो बताता है कि लेफ्टिनेंट कैसियो ने हुड़दंग मचाया हुआ है। फिर वहाँ पर हुड़दंग और शोर से परेशान होकर वो कहता है कि इसको यहाँ से हटा दो। कैसियो जो है वो ये पछताता है कि मेरी गलती नहीं थी। फिर इसके बाद में यागो जो है फिर से एक सोलोलिक्वी कहता है और वो कहता है कि डेस्डेमोना और कैसियो जो है एक प्रेमी और प्रेमिका के रूप में है। कैसियो जो है othello othello की जो विंडो है वहाँ आता है और वहाँ संगीत बजा बजा देता है मधुर, और othello अपने क्लाउन को भेजता है, कहता है कि जाओ और इस म्यूजिशियन को जाकर कहो कि वो यहाँ से चला जाए। फिर क्लाउन कैसियो के पास आता है और उसे कहता है कि वो यहाँ से चला जाए क्योंकि एमिलिया से वो मिलना चाहता है। क्लाउन वहाँ से चला जाता है और यागो कहता है कि मैं othello को तुम, मैं othello को बाहर ले जाऊंगा और तुम ये डेस्डिमोना के सामने अपनी बात रख देना। फ्रेंड्स, कैसियो जो है डेस्डिमोना से मिलता है और उसे सारी बात बताता है, लेकिन डेस्डिमोना ये चिंता व्यक्त करती है कि वो वादा करती है कि othello से तुम्हें मनवा देगा। इसके बाद में यागो जो है फिर से चाल चलता है और वो अपनी पत्नी को भेजता है कि जाओ वो रुमाल ले आओ जो डेस्डिमोना के पास है। फिर वो रुमाल जो है यागो की पत्नी वापस ला के दे देती है और वो कैसियो के कमरे में उसे यागो डाल देता है और फिर othello को <coughs> जाके बताता है। <clears throat> othello जो है ओवर जो उसका प्यार था वो एक वो सच्चा प्यार करता था, लेकिन एक ईर्ष्या में, एक जलन में वो डेस्डिमोना की हत्या कर देता है और उसका गला दबाकर उसे मार देता है। इसके बाद <coughs> एमिलिया के बताती है कि ये कृत्य जो है वो यागो का है। तो यागो जो है वो कैसियो को भी मार देता है इस कहानी में, अपनी पत्नी को भी मार देता है। जब othello है तो यागो को मारने के लिए बढ़ता है तो <coughs> यागो जो है वहाँ से भाग जाता है। othello पछताता है और वो खुद आत्महत्या कर लेता है। ये चार प्रसिद्ध ट्रेजडियों में से एक ट्रेजडी है othello. कैसी लगी आपको कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। Thanks for watching. और फ्रेंड्स, अगर कोई <coughs> मिस्टेक है, सॉरी, तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं और इसको शेयर कर दें, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। देखिए, मैं जब लैब आऊँगा तो बढ़िया से बढ़िया कंटेंट दूंगा आपको। उसके लिए कुछ शर्तें होती हैं कि सब्सक्राइबर कम है इसलिए मैं लाइव नहीं आ सकता और आपको वो कंटेंट प्रोवाइड नहीं कर पा पा रहा हूँ जो बोर्ड पे मुझे समझाना चाहिए। और शायद कुछ हेजिटेशन इसी वजह से है या कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो रही है मुझे। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक बार फिर मुझे सुन लें। फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो? Thanks for watching.